सुप्रभात बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब घर में सुरक्षित होंगे और अपना अध्ययन कर रहे होंगे। मैं सोना यादव, आपकी हिंदी विषय की अध्यापिका। बच्चों, पूर्व कक्षा में हमने हिंदी व्याकरण में पाठ 22 अनेकार्थी शब्द और पाठ 23 मुहावरों का अध्ययन किया। आज की कक्षा में हम पाठ 23 लोकोक्तियों का अध्ययन करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कक्षा।
तो चलिए बच्चों, अब हम अपने नए पाठ का अध्ययन करते हैं, जिसका नाम है लोकोक्ति। लोकोक्ति शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है, लोक जमा उक्ति, जिसका अर्थ है लोक समाज में प्रचलित उक्ति कथन को लोकोक्ति अथवा कहावत कहते हैं। केवल वही उक्ति लोकोक्ति के रूप में प्रयुक्त होती है, जिसमें जीवन के अनुभव को संक्षिप्त एवं लक्षण ढंग से अभिव्यक्त किया गया हो। लोकोक्ति में अनेक प्रकार के सत्य निहित होते हैं, जो व्यवहारिक सत्य तथा जीवन यापन में बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। लोकोक्तियों का आधार कोई कहानी या चिर सत्य होता है। यह पूर्ण वाक्य होते हैं। उनके प्रयोग से भाषा का सौंदर्य पूर्ण तथा स्पष्ट एवं प्रभावशाली हो जाता है। लोकोक्ति में प्रयोग अधिक स्पष्ट हो जाता है। आइए बच्चों, अब हम लोकोक्तियों के अर्थ और उनका वाक्य में प्रयोग जानेंगे। अंत भले का भला, इसका अर्थ है बच्चों, अच्छे काम का परिणाम अच्छा होता है। वाक्य में प्रयोग देखेंगे। सबकी सहायता करने वाला राघव आज उच्च अधिकारी बन गया। सच ही कहा गया है, अंत भले का भला। नंबर दो, अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। इसका अर्थ है अवसर बीत जाने पर पछताने का लाभ नहीं होता। वाक्य है, परीक्षा परिणाम निकल जाने पर उदास होने का क्या लाभ। अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। आगे नंबर तीसरा है, आगे कुआँ पीछे खाई। इसका अर्थ है दोनों ओर संकट। वाक्य है, उधर शेर सिंह है और इधर बाघ सिंह, दोनों वे अपराधी हैं। मेरे लिए तो आगे कुआँ पीछे खाई है, किसकी बात मानूं। चौथा है, आप भला तो जग भला। इसका अर्थ है अच्छा व्यक्ति सबको अच्छा समझता है।
इसका वाक्य में प्रयोग देखेंगे। लोगों से धोखा खाने पर भी प्रेम प्रकाश भलाई का रास्ता नहीं छोड़ना चाहते, क्योंकि वे मानते हैं कि आप भला तो जग भला। पांचवा है, एक अनार सौ बीमार। अर्थ है इसका वस्तु कम, चाहने वाले अधिक। वाक्य में प्रयोग जानेंगे। नौकरी के पद के लिए हजारों प्रार्थना पत्र आ जाते हैं, यह तो एक अनार सौ बीमार वाली बात हो गई। छठा है, काला अक्षर भैंस बराबर। अर्थ है इसका एकदम अनपढ़। सरपंच कालू प्रसाद के लिए काला अक्षर भैंस बराबर है। सातवां है, चमड़ी जाए पर दमड़ी न जाए। इसका अर्थ है बहुत कंजूस। वाक्य में प्रयोग देखेंगे। रामकिशन से दान की आशा मत रखना, क्योंकि उसका मानना है कि चमड़ी जाए पर दमड़ी न जाए। आठवां है, जिसकी लाठी उसकी भैंस। अर्थ है इसका ताकतवर की जीत होती है। वाक्य में प्रयोग देखेंगे। पंचों ने गांव के जाने माने बादशाह को आरोप मुक्त कर दिया, क्योंकि जिसकी लाठी उसकी भैंस। नवा है, जो गरजते हैं वे बरसते नहीं। अर्थ है इसका अधिक बोलने वाले काम नहीं करते। वाक्य है, कलुआ की बड़ी बड़ी बातों पर मत जाना, तुम तो जानते ही हो जो गरजते हैं वे बरसते नहीं। दसवां है, दूर के ढोल सुहावने। अर्थ है इसका दूर की वस्तुएं बहुत अच्छी लगती हैं। वाक्य है, मुंबई फिल्मों में ही जगमगाता शहर लगता है, उसकी बस्तियों की गंदगी देखोगे तो हैरान रह जाओगे। इसे कहते हैं दूर के ढोल। तो आइए बच्चों, अब हम मुहावरे एवं लोकोक्ति में अंतर जानेंगे कि इन दोनों में क्या अंतर है। मुहावरे का प्रयोग स्वतंत्र रूप से नहीं किया जाता, बल्कि वाक्य के अंश रूप में उसका प्रयोग होता है। जैसे खाक में मिलना एक मुहावरा है जिसका अर्थ है नष्ट कर देना। इसका वाक्य प्रयोग इस प्रकार है, श्री कृष्ण ने कंस के घर को खाक में मिला दिया। तो बच्चों, इस मुहावरे का प्रयोग वाक्य के बीच में हुआ है। लोकोक्तियाँ पूरे वाक्य की तरह होती हैं और आमतौर पर इन्हें किसी वाक्य के भीतर नहीं रखते, बल्कि अलग वाक्य के रूप में प्रयोग करते हैं। जैसे जिसकी लाठी उसकी भैंस एक लोकोक्ति है जिसका अर्थ है ताकतवर की जीत होती है। इसका वाक्य प्रयोग इस प्रकार है, पंचों ने गांव के जाने माने बादशाह को आरोप मुक्त कर दिया, क्योंकि जिसकी लाठी उसकी भैंस। इस प्रकार लोकोक्तियाँ स्वतंत्र वाक्य होती हैं।
मुहावरों का प्रयोग स्वतंत्र रूप से नहीं किया जाता, बल्कि वाक्य के अंश रूप में उसका प्रयोग होता है, जबकि लोकोक्तियाँ एक स्वतंत्र वाक्य के रूप में होती हैं। आगे है, मुहावरे में उद्देश्य और विधेय नहीं होता, जबकि लोकोक्ति में उद्देश्य विधेय होता है। जैसे कमर टूटना मुहावरा है, इसमें उद्देश्य और विधेय दोनों नहीं है। और दूसरा है चोर की दाढ़ी में तिनका, तो यह लोकोक्ति है, इसमें उद्देश्य और विधेय दोनों निहित हैं। मुहावरों का प्रयोग वाक्य के बीच में किया जाता है, जबकि लोकोक्तियों का प्रयोग वाक्य के अंत में किया जाता है। जैसे मुहावरा है अंगारों से खेलना, अर्थ है इसका खतरा मोल लेना। वाक्य है सैनिक अंगारों से खेलकर सीमाओं की रक्षा करते हैं। दूसरा है लोकोक्ति, काला अक्षर भैंस बराबर, अर्थ है इसका एकदम अनपढ़। वाक्य है सरपंच रामप्रसाद के लिए काला अक्षर भैंस बराबर है। तो देखा बच्चों आपने, दोनों वाक्यों में मुहावरा वाक्यों के बीच में प्रयुक्त होता है और लोकोक्तियाँ वाक्य के अंत में प्रयुक्त होती हैं। तो आइए बच्चों, अब हम जानते हैं कि हम मुहावरा एवं लोकोक्ति को किस तरह पहचान सकते हैं। यदि वाक्य के अंत में क्रिया में ना जुड़ा हो तो वह मुहावरा है, अगर ना नहीं जुड़ा हो तो वह लोकोक्ति होगा। जैसे नंबर वन, अंगूठा दिखाना। दिखाना क्रिया शब्द है और पीछे ना जुड़ा है, इसलिए यह मुहावरा है। अंत भले का भला, इसके अंत में ना नहीं है, इसलिए यह लोकोक्ति है। अंगारों पर चलना, चलना क्रिया शब्द है, इसमें ना जुड़ा है, कहलाएगा। आगे कुआँ पीछे खाई, बच्चों इसके अंत में ना तो यह लोकोक्ति कहलाया जाएगा। काया पलट होना, होना शब्द के पीछे ना जुड़ा है तो यह जिसकी लाठी उसकी भैंस, इसके अंत में ना नहीं है, इसलिए यह लोकोक्ति है। तो बच्चों मुझे आशा है कि आपको यह पाठ अच्छे से समझ में आ गया होगा। इसके बाद अभ्यास कार्य है जो आप स्वयं हल करेंगे। निम्न लोकोक्तियों के अर्थ एवं वाक्य प्रयोग कीजिए। काला अक्षर भैंस बराबर, आगे कुआँ पीछे खाई, मन तो कटौती में गंगा, ऊँट के मुंह में जीरा, मान ना मान मैं तेरा मेहमान। बच्चों इन लोकोक्तियों के अर्थ एवं वाक्य प्रयोग आप स्वयं हल करेंगे। अगली कक्षा में हम इनके अर्थ एवं वाक्य प्रयोग आपको बताएंगे। धन्यवाद।